हलो बाईलो, बैक्ट बाई एर, और क्या आपको पता है, आप घर बैठे बैठे, घर में पड़े चावल से वो लुगदी दारू बना सकते हो, जो रनवीर कपूर ने दीब का पादगोंड को ये जवानी ये दीवानी में पिलाई थी, और उसके बाद ये कहा था, सची, और जब फिल्मों का जिकर निकली चुका है, तो आप इने जानते होगे, इंडिया की देसी दारू को, इंडिया की हाई सोसाइटी अपनाए ना अपनाए, पर हॉलिवूड के जिम्स मॉंड ने उसे अपनाया था, और उन्हें उसका बड़ा शौक था, पर वो कौनसी देसी दारू थी, और वो उन्होंने कैसे चकी, ये बातें तो होती रहेंगी, फिलाल आप ये बताओ की, सुनने में कूल लगता है, लेकिन असल में ये जितना कूल है, उससे जादा खतरनाक है, जिससे 2008 में, 170 और 2015 और 2019 में 100-100 लोग मारे गए थे, मगर आज भी ना तो इस फेवंस फेणी की कहानी, मतलब काजू के जाड से काजू तो मिलते ही हैं, पर उसके फल से, पुरा कोर फेणी भी हमारे छोली में गरते हैं, और इसकी शुरुआत होती है काजू के फल और काजू को अलग करने से, जिसके बाद कोई ओल फेशन वोड़न शू से, या कोई मशीन से, फल के रस को निकाल लेता है, रस निकलते ही बारी आती है, उसे चान कर, 3-4 दिनों के लिए किसी ड्रम या मिटी के मटकों में, उससे सढने के लिए छोडने की, 3-4 दिन के पूरे होते ही रस को निकाल कर, उसे एक भट्टी पर चड़ा दिया जाता है, जहां उसक distillation process यानी liquid को बर्फ बना कर उसे फिर से पानी के form में लाने की process को पूरा किया जाता है तो भटी पर चड़ा बरतन सिर्फ एक pipe को छोड़ कर पूरी तरह बंद होता है उसी pipe से काजू के फल का rust pipe के जरीए 6-8 गंटों में पर्फ बनता है ठंडा होकर फिर से liquid form में आता है और एक बरतन में store किया जाता है और तैयार है उराज वो दारू जिसमें 10-15% एलकोहल होता है आप उरग से फेनी बनाने की बात करें तो जब आप उरग को second time distillation process से गुजारते हो तो एलकोहल का percentage 40-45% हो जाता है और यही होता है फेनी जिसे आप ऐसे enjoy कर सकते हो फेनी इंडिया का पहला alcoholic beverage है जिसे सरकार ने geographical indication यानि GI tag दिया यानि इसे बनाने की कोशिश तो हर कोई कर सकता है पर उसका नाम फेनी नहीं रख सकता वो बस गोवालों का हक है यह जवानी यह दिवानी में बनी ने नैना को जो लुगदी पिलाई थी आप ज़रा उस पर चर्चा कर लें इमाजल प्रदीश की यह drink जैसे बनी ने का चावल को सड़ा सड़ा कर ही बनती है अल्दो कभी-कभी लुगदी बनाने का मौका जो के हाथ भी लग जाता है पर लुगदी चावल से बने या जो से उसे बनाने का प्रॉसेस इतना सिंपल है इतना सिंपल है कि बिना देरी के मैं डाइरेक्ट बता ही देता हूं तो देखो लुगदी बनाने के दो मेजर स्टेप्स हैं पहला जितनी लुकदी बनानी होती है उसके हिसाब से चावल लिये जाते हैं। उन्हें धोकर कुछ secret ingredients के साथ पकाया जाता है। और फिर पके चावल को मिट्टी के मट्कों में भर कर 2-3 दिन तक के लिए सणने के लिए छोड़ दिया जाता है। जादतर लुकदी समर सीजन में ही बनाई जाती है क्योंकि गर्मी के दिनों में वेदर और इंवायर्मेंट गर्म होने से लुकदी जल्दी फर्मेंट हो जाती है। वहीं इस सेम फर्मेंटेशन प्रोसेस को विंटर में 6-7 दिन लग जाते हैं। फिर आता है step 2 सड़े हुए चावल और पानी को मिलाने का जिनें मिलाकर अगले एक दिन तक के लिए रखा जाता है। और जैसे step पूरा होता है लुकदी तयार। इंडिया में कुछ इसी तरह के process को दोहरा कर और भी कई drinks बनाई जाती हैं जो different different states में famous हैं। जैसे एपो, अरुनाचल प्रदेश, चौक अक्तिरपुरा, लावपानी, आसाम, मन्री, मिथिला, सेकमई, मनिपूर, सुंडाकंजी, तमिलनाडू और हंडिया, जारखाट। शाद इसकी वज़ए यही है कि इस तरह के beverages हमें इंडस वैली सिविलाजेशन के दोरानी मिल गए थे और फिर जैसे जैसे हम आगे बढ़े लोगों ने अपने-अपने हिसाब से इस ड्रिंक को बदला और नया नाम दे दिया, इसके कई फायदे भी हैं श्रिलंका दुनिया का लार्चेस कोकोनट अरेक प्रोडूसर है और सेंट हेलेना में अरेक को बनाने के लिए पोट्रेटोस का इस्तेमाल होता है ये ड्रिंक आफ सिर्फ इंडिया के नॉर्थ में ही नहीं पर तमिलनाडू, केरला और करनाट का जिसे साउधन स्टेट्स में भी एंजुआए कर सकते हो जहाँ जादा तर उसे कोकोनट, शुगर केन और रेड राइस से बनाए चाता है क्या आपने कभी बच्चों को दारू पिलाने के बारे में सुना है वेल, मेग घाले में एक ऐसी दारू है जो छोटे बच्चों को प्रसाद के रूप में दी जाती है क्योंकि वहाँ के लोगों का ये मानना है कि ये दारू उन्हें स्ट्रॉंग और हैल्दी बनाएगी इतना ही नहीं कैदुम जिस मदिरा की बात फैक्ट बाई अभी कर रहा है उसका वहाँ हर तिवहार में मौजूद होना बेहस्ज़ जरूरी होता है और लोग वहाँ उसके इस हदक दीवाने हैं कि गॉर्मेंट के बैन कर देने के पाद उसका इलीगल व्यापार हो रहा है शायद इसलिए क्योंकि वहाँ के लोग इसे दारू नहीं प्रसाद समझते हैं और शायद उसके कुछ मेडिसिनल वैल्यूज हो भी क्योंकि कैदुम को बनाने के लिए वहाँ खोसो इस्टिकी रेड राइस के साथ ही बहुत से मेडिसिनल प्लांट को एक साथ मिलाया जाता है इन्हें भी अब तक बताए सारे ही ड्रिंक्स के इंग्रेडिन्स की तरह सड़ाया जाता है और फिर उन्हें कौन शेप के बास्केट में दो से तीन दिन के लिए टाइट पैक करके रख दिया जाता है दो-तीन दिन बीटे ही इस मिक्चर को बॉयल करोने की बारी आती है और बॉयल होने के बाद 70% एलकोहल वाली ड्रिंक तयार है आप कोई इसे प्रसाद समझ कर ले या मदरा नमबर फाइव केसर कस्तूरी एबसल्यूट वोदका, गॉर्डन्स जिन, मैक डॉवल्स रम, जेंसन्स, चानी वाकर, जानी दैनियल्स ये सारे विदेशी माल आपने इंडिया में सुने देखे और चके होंगे पर शायद ही आपने महेंगे बार्स में इंडिया की देशी दारू देखी हो, राइट लेकिन केसर कस्तूरी वो इंडियन देशी दारू है, जो नाम के लिए तो देशी है पर इंडिया के रॉयल्स, बोले तो राजा महराजा इसके शौकीन हुआ करते थे और शायद इंडिया की हाई सोसाइटी में देशी दारू के चर्चे होने के बजाए वहाँ विदेशी दारू का ताना बाना इसी लिए है क्योंकि हम इंडियन्स के दिमाग में ये बात बैट चुकी है कि वेस बोले तो बेस्ट पर जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया था हॉलिवुड के जेम्स मॉंड और सर रोजर मूर तक को इस केसर कस्तूरी की कीमत पता है असल में एटीस की ब्लॉकबस्टर अक्टिपुसी को जब राजिस्थान में शूट किया जा रहा था शायद इसके इसी फेम के चलते आज लोग ये तो जानते ही हैं कि ये देसी दारू केसर और बाइस तरह के ड्राइफूर्स, हर्ब्स और स्पाइसिस से बनी है लेकिन वो कौन-कौन से हैं और उनसे ये कैसे बनती है इसका आता-पता किसी को नहीं है इंडिया में कंज्यूम होने वाले टोटल अलकोहल का तू थर्ड देसी दारू होता है और अब हम इसी की बात करेंगे तो देसी दारू इंडिया में सदियों से बनाई जा रही है और इसे कैसे बनाते हैं? वैल खुद ही देख लो इसे बनाने के लिए सबसे पहले पानी में गन्ने के गुड को मिलाया चाता है गुड के पानी में घुलने के बाद इसमें एड़ होता ईस और फिर बारी आती है सूखे हुए महुआ की और ये बहुत ही जरूरी इंग्रेडियन्ट है क्योंकि आप जितनी दारू बनाने वाले हो उसके लिए आपको उतना ही महुआ चाहिए एक लीटर के लिए एक किलो महुआ खैर ये तीनों ही चीज़ें मिलाने के बाद इसे भी एक से दो दिन के लिए सड़ाया जाता है जिसके बाद ये कुछ ऐसा दिखता है और ये कलर दिखा मतलब आपका 60% काम डन इसके बाद आपको बस डिस्टिलेशन प्रोसेस को फॉलो करना होता है और आपकी देसी दारू बिल्कुल रेडी पर वो पीने के लिए या लोगों की जान लेने के लिए क्योंकि जादा तर लोग जो इस दारू को बनाते हैं वो इन स्टेप्स को सही तरह से फॉलो नहीं करते जिससे ये जहरीली बन जाती है एक्जाम्बिल के लिए इसे जादा नशीली बनाने के लिए इसमें यूरिया और आकसिटोसन मिलाया जाता है यूरिया एक तरह का पॉसनस केमिकल है और आकसिटोसन एक ऐसा केमिकल जो लोगों में नपुन सकता और नवोसिस्टम से जुड़ी हुई कई बीमारियों की चड़ है और जब ये दोनों ही चीज़ें मिलती है तो इन से एक दीस्ती और भयानक चीज़ बनती है और वो है मितनॉल एक ऐसा सबस्टेंस जिसके शरीर में जाते ही बॉडी के अंदर के पार्ट्स काम करना बंद कर देते हैं और जल्दी इनसान की मौत हो जाती है बिल्कुल वैसे ही जैसे फरवरी 2019 नौर्थ इंडिया के आम आदमी पिंटू कुमार की हुई थी दरसल पिंटू अपने किसी दोस्त की मौत का मातम मना कर गर लोट रहा था पर उसके घर पहुचने से पहले उसे अपने दुक का इलाज देसी दारू मिल गया तो पिंटू ने बिना देरी के प्लास्टिक पाउच में मिल रहे देसी दारू के कई पैकेट्स खरीद लिए अब हाला कि इन थैलियों में भरी शराब दिखने में तो थोड़ी जादा दूदिया रंकी थी और उसकी खुश्बू डीजल फ्यूल जैसी आ रही थी लेकिन पिंटू को ये चीजे नजर नहीं आई उसे कुछ नजर आया तो वो था थैली में मिलने वाली दारू का दाम जो बोतल के मुकाबले 40% कम था जिसने उसकी चान ले ली और इंडिया में कई ऐसे लोग हैं जो इसी तरह मारे जाते हैं वेस्ट इस बेस्ट के बाद इंडियन देसी दारू के स्टेट से नेशनल और नेशनल से इंटरनेशनल ब्रैंट बन पाने की ये भी एक बहुत बड़ी वज़ा है अगर इंडिया को अपने इन हेरिटेज ट्रिंक्स को आगे लेकर जाना है तो हमें जल्दी इसके लिए स्ट्रिक्ट रूल्स बनाने होगे आपको इस बारे में क्या रखता है आपने इन में से कौन सी मदरा का पान किया है मुझे नीचे कमें सेक्शन में बताओ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सबस्क्राइब कर दो हम पिर मिलेंगे जैहें